Hello everyone, welcome to AMIT SIR CLASSES। अपरिमेय संख्या की परिभाषा। तो देखो, अपरिमेय संख्या को हम एक सीधा सा लिख सकते हैं, ऐसी कोई भी संख्या जो परिमेय नहीं होती है वो अपरिमेय हो गई, ठीक है। या फिर ऐसे लिखो, किसी संख्या एस को अपरिमेय संख्या कहते हैं यदि इसे P बटे Q के रूप में नहीं लिखा जा सकता है, यदि इसे P बटे Q के रूप में नहीं लिखा जा सकता है, नहीं लिखा जा सकता है। और वो फिर से सेम, जहां P और Q पूर्णांक हैं, जो Q है वो जीरो नहीं है, एंड थर्ड P और Q का हाईएस्ट कॉमन फैक्टर वन है, ठीक है। तो फिर से वही बात आ गई ना, जो संख्या परिमेय होती है उसे तो P बटे Q के रूप में लिख सकते हैं, तो अपरिमेय वो संख्या जो परिमेय नहीं होती यानी जिसे P बटे Q के रूप में नहीं लिख सकते वो एक अपरिमेय संख्या होती है। एंड जस्ट फॉर एग्जाम्पल, किसी भी अभाज्य संख्या का वर्गमूल, किसी भी अभाज्य संख्या का वर्गमूल एक अपरिमेय संख्या होती है। अभाज्य संख्या क्या होती है? जो केवल खुद से कटती हैं या एक से कटती हैं, ऐसी संख्या को बोलते हैं अभाज्य संख्या। जिन संख्याओं को केवल और केवल या तो उसी से या एक से काटा जा सकता है वो अभाज्य संख्याएं होती हैं। तो किसी भी ऐसी संख्या का जो वर्गमूल होता है वो एक अभाज्य संख्या होती है। आप देख लो, इस अभाज्य संख्या के वर्गमूल को आप p बटे q के रूप में नहीं लिख सकते। आप जैसे इसको ट्राई करो, अंडर रूट टू बराबर आप इसको ऐसे लिखेंगे अंडर टू बटे वन, तो ये किस रूप का होना चाहिए? P और Q। तो आप बोलेंगे P और Q के रूप का तो आ रहा है, बिल्कुल ठीक है आ रहा है, बट साथ में कंडीशन देखो ना, P और Q क्या होने चाहिए? पूर्णांक होने चाहिए। अब देखो Q तो पूर्णांक है पर ये तो पूर्णांक नहीं है ना, अंडर रूट टू कितना आएगा? वन पॉइंट फोर वन फोर आएगा समथिंग, वो पूर्णांक नहीं है, वो इंटीजर नहीं है। तो इसलिए किसी भी अभाज्य संख्या का वर्गमूल एक अपरिमेय संख्या होती है, ठीक है। Thank you very much video देखने के लिए। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना।